अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपको बता दें कि कुवैत से कुछ लेटेस्ट अपडेट है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में देख लेते हैं कि ताज़ा खबर क्या है कुवैत से। दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में हम कोरोना वायरस का भी ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे। इसके लिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आपको बता दें कि जैसे मालूम है 17 तारीख से जो यहाँ का कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो सभी कमर्शियल फ़्लाइट के लिए 24 घंटे के लिए ओपन होना है। और उसके बाद दोस्तों आपको बता दें जो आज का लेटेस्ट अपडेट है उनको लेकर के जो यहाँ पे कुवैत के अंदर असेंबली में मीटिंग थी वो कंफर्म हो गया, यानी कि 17 तारीख को कमर्शियल के लिए सभी जो ये एयरपोर्ट है 24 घंटे के लिए ओपन हो जाएगा। आपको बता दें दोस्तों जो यहाँ का कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट था वो पहले कोविड नाइन्टीन के कारण कुछ समय के लिए ओपन था, लेकिन अभी 24 घंटे के लिए ओपन कर दिया। और बताया गया है कि जो पहले संख्या थी फ़्लाइटों का आना जाना वो काफ़ी कम थी और अभी 24 घंटा ओपन होने से Kuwait Airport के अंदर कई सुविधा बढ़ जाएगी और फ़्लाइटों की भी संख्या बढ़ा दी जाएगी। और साथ ही दोस्तों बताया गया है कि जितने भी स्टाफ है कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मेंटेनेंस वो सभी कामों में लगे हैं और सभी को जो नियम गाइडलाइंस है कोविड नाइन्टीन के तहत उन सबको बता दिया गया है। तो दोस्तों ये अच्छी खबर है कि जो यहाँ का एयरपोर्ट है 24 घंटे के लिए ओपन हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें इन लोगों का जो तैयारी चल रहा है उस हिसाब से है कि आने वाला टाइम में दोस्तों जल्द से जल्द जो 34 कंट्री बैंड है उनको भी खोला जाएगा। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कुवैत के अंदर कोरोना वायरस का आज का नया आंकड़ा क्या है। दोस्तों आपको बता दें कि जो आज का नया केस है चार सौ नवासी है, यानी कि 489 आज का नया केस है। उसके बाद टोटल केस कुवैत के अंदर एक लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतीस हो गया है। उसके बाद दोस्तों चार लोगों की कोविड नाइन्टीन के कारण जान गई है, जो मरने वालों की संख्या है 842 हो गया है। और वहीं पे दोस्तों अगर हम रिकवरी की बात करें तो आपको बता दें कि आठ सौ उनतीस रिकवरी आज हुई है, जो रिकवरी की टोटल संख्या है एक लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ चौदह अभी तक रिकवरी हो चुका है। उसके बाद दोस्तों 115 टोटल सीरियस केस है जो कि हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है। और एक्टिव केस की बात करें तो बता दें कि आठ हज़ार तिहत्तर एक्टिव केस है। उसके बाद दोस्तों पाँच हज़ार बहत्तर लोगों का स्वैब टेस्ट हुआ है। तो दोस्तों ये ताज़ा अपडेट है कोविड नाइन्टीन का कुवैत का, कल से थोड़ा आज ज़्यादा है मामला। दोस्तों आपको बता दें कुवैत के अंदर जो गाड़ी चलाते हैं उसके लिए ये काम की खबर है। जो यहाँ का ट्रैफिक विभाग है उन्होंने ऑपरेशन चलाया हुआ है चेकिंग का। कुवैत के अंदर दोस्तों बहुत ज़बरदस्त चेकिंग है। जो ट्रैफिक विभाग है उसके द्वारा बताया गया है कि 22 वाहनों और 18 मोटरसाइकिलों को गलत लगाने के कारण जब्त कर लिया गया है और उनतीस हज़ार एक सौ इकतीस उल्लंघनों को दर्ज किया, यानी कि उनतीस हज़ार एक सौ इकतीस मामला दर्ज किया गया है जो कि ट्रैफिक वायलेशंस हैं। और प्रशासन की हिरासत में 114 यातायात कानून उल्लंघनकर्ताओं का जिक्र करते हुए जिक्र करते हुए किशोर अभियोजन कार्यालय को 102 किशोर सुरक्षा और न्यायिक अधिकारियों द्वारा आवश्यक 11 वाहनों को जब्त कर लिया गया है।
और 28 को गिरफ्तार किया जा चुका है। तो दोस्तों, जो भी कुवैत के अंदर ड्राइविंग करते हैं ध्यान से, कुवैत के अंदर अभी कोविड 19 के कारण बहुत ज़्यादा चेकिंग चल रही है। तो दोस्तों, ये था कुवैत से कुछ लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों, इस चैनल पे अगर आप ऐसे ही न्यूज़, वीज़ा, फ्लाइट के बारे में जानकारी चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा।